जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम बहुत ही खास सब्जेक्ट पर आपसे बात करने वाले हैं और बहुत व्यक्तियों की ये चाहत रहती है। क्या रत्न पहनना, ये तो बहुत लोगों को पसंद होता है, लेकिन हमें भाग्य रत्न जो हमारे भाग्य का वर्धन करे वो हमें किस उंगली में पहनना चाहिए। अब भाग्य रत्न सभी के लिए एक सा नहीं होता, इस पर भी चर्चा करेंगे। और सबसे बड़ी बात, भाग्य का रत्न है आपके, भाग्य बहुत बड़ी बात है, तो भाग्य रत्न को किस हाथ में पहने, किस उंगली में पहने, ये जानकारी हम इस अंक में देंगे। आप भले ही रत्नों पर विश्वास नहीं करते हैं, लेकिन अपनी नॉलेज के लिए इस अंक को सुनिएगा ज़रूर। आइए आज का पंचांग पहले देख लें। तेरह अप्रैल सन 2022, दिन बुधवार, चैत्र मास शुक्ल पक्ष, संवत दो हज़ार उनासी, तिथि द्वादशी, नक्षत्र मघा, राहु काल बारह से डेढ़, दिशा शूल उत्तर पूर्व दिशा। रत्न अपनी जगह कार्य करते हैं, लेकिन रत्नों की दुनिया में बहुत ही गंभीरता चाहिए, पहचान चाहिए, परख चाहिए और पैसा भी चाहिए। रत्न जिसका नाम हो रत्न, अब फिर रत्न तो रत्न के हिसाब से आएगा। उपरत्न भी पहनाए जाते हैं, वो सस्ते होते हैं, लेकिन उतने कारगर साबित नहीं होते जितने रत्न होते हैं। एक स्थिति की पॉकेट अच्छी रहती है एक स्थिति में, और एक व्यक्ति अच्छे खासा पैसा कमाता है, अर्निंग करता है, और वो बहुत और अधिक ऊंचाइयाँ छूना चाहता है, मन में है, मंत्र नहीं पढ़ना चाहता, उपाय नहीं करना चाहता, कुछ भी नहीं करना चाहता, उस स्थिति में रेडीमेड सा उपाय होता है कि उस व्यक्ति को रत्न पहना दिया जाए। ये वहाँ की बात है, लेकिन भगवान से बड़ा कोई रत्न नहीं, ये मैं अनेकों बार आपसे कह चुका हूँ। पहला प्रयास सबको यही करना चाहिए कि वो मंत्र साधना से जुड़े, किसी अच्छे उपाय से जुड़े, किसी अच्छे कर्म से जुड़े, तो उसके हिसाब से उसको रत्न पहनना नहीं पड़ेगा। लेकिन मन है कि मानता नहीं। बहुत व्यक्ति ऐसे हैं जो रत्नों पर बड़ा गंभीर विश्वास करते हैं, और साहब हमें भी बहुत लोग स्पेशल कहते हैं कि रत्न ही बताइएगा, बहुत लोग ऐसे हैं। तो आज मैं अनेक रत्न ना बता करके आपको भाग्य रत्न की बात कर रहा हूँ कि आपके भाग्य का रत्न कौन सा है। जब आपकी जन्मपत्रिका देखी जाती है, आपकी होरोस्कोप में आपका नवम भाव आपका भाग्य भाव होता है, ये आपके भाग्य का रत्न होगा। और भी कैलकुलेशन निकाल करके कुछ हिसाब से भाग्य के रत्न निकाले जाते हैं, जैसे भाग्यांक, मूलांक, न्यूमरोलॉजी, न्यूमरोलॉजी के हिसाब से बताए जाते हैं। ऐसे ही जिनके पास जन्म पत्रिका ना हो, कुंडली ना हो, उनके हाथ की रेखाओं से बताया जाता है। अब देखो, ये तो सबको अपनी अपनी कुंडलियों से या हाथ की रेखाओं से ही मालूम करवाना पड़ेगा कि आपका भाग्य का रत्न कौन सा है। सभी के लिए एक सा रत्न भाग्य का नहीं हो सकता, सभी के लिए एक सी दवाई नहीं हो सकती। किसी के लिए शुक्र का हो सकता है, किसी के लिए मंगल का रत्न हो सकता है, किसी के लिए बुध हो सकता है, किसी के लिए मूंगा हो सकता है और किसी के लिए कुछ रत्न हो सकता है। शिव लहरी बहुत अच्छा रत्न होता है। तो खैर, बहुत बातें तो बहुत सारी हैं, कम टू द पॉइंट पे आते हैं। हमें अगर पता लग जाए कि ये हमारे भाग्य का रत्न है तो हमें वो रत्न अब पांच उंगलियों में किस में हम धारण करें, अंगूठे में भी कर लेते हैं आजकल बहुत लोग बात। तो सबसे पहली बात तो आप मेल हैं फीमेल हैं जो भी हैं, हमें सीधे हाथ में ही रत्न को धारण करना चाहिए। ये बिल्कुल गलत धारणा है कि महिलाएं लेफ्ट हैंड में पहने, नहीं, ऐसा नहीं है। अब सीधे ही हाथ में हमें सबको रत्न पहनना चाहिए और वो भी किस उंगली में, हमें अपनी अनामिका उंगली में, रिंग फिंगर में हमें हमेशा रत्न पहनना चाहिए। किसका? अपने भाग्य का रत्न। क्यों? हमारे शरीर के अंदर दो नाड़ियां बड़ी महत्वपूर्ण होती हैं। अगर हम रत्नों की बात करें उस लिहाज से हम आपसे बात कर रहे हैं, और उन दोनों नाड़ियों का सीधा संबंध हमारी रिंग फिंगर से होता है। कौन कौन सी नाड़ियां होती हैं? एक नाड़ी होती है रेडियल और दूसरी नाड़ी होती है अल्नर। ये दोनों नाड़ियां, इनका सीधा संबंध अनामिका से है। इसलिए अनामिका उंगली में यानी कि रिंग फिंगर में, रवि उंगली में आप अपने भाग्य के रत्न को पहनेंगे तो प्रभाव इसका बहुत अत्यधिक बढ़ जाएगा। हार्ट से भी सीधा संबंध इस उंगली का होता है, इसलिए कहते हैं ना, दिल से संबंध रखने वाला संबंध, मन से जुड़ने वाला संबंध। जब कहीं विवाह शादी होती है, एंगेजमेंट सगाई आदि होती है, तो उसमें भी दूल्हा दुल्हन जो होते हैं रिंग फिंगर में ही एक दूसरे को अंगूठी, प्यार की पहली अंगूठी इसी में पहनाते हैं। तो ध्यान रखना मेरे साथ को, जब भी आपको पता लग जाए कि आपके भाग्य का रत्न ये है, तो अपने भाग्य का रत्न जो है आपको अपने सीधे हाथ की अनामिका उंगली में पहनना। किस धातु में पहनना ये डिपेंड करता है कि वो रत्न किस किस्म का है, बुध है या मूंगा है, उसकी तासीर कैसी है, उसकी तासीर गर्म है ठंडी है, तो वो उसके हिसाब से धातु पहनी जाएगी। कितने वजन का पहनना है वो भी सारा हिसाब किताब देखा जाएगा। आज का सब्जेक्ट था कि किस फिंगर में पहने, वो मैंने आपको बता दिया। आइए, समय हो चला आज की ध्यानमाला का। आज की ध्यानमाला में जुड़ते हैं हम भगवान शिव शंकर से।
ॐ आत्मा त्वं गिरिजामति सहचरा प्राणा शरीरं गृहं पूजा ते विषयोपभोग रचना निद्रा समाज स्थिते। संचारापदयो प्रदक्षिणविधेः श्रोत्राणि सर्वागिरो यद्यात् कर्म करोमि तद्दखिलं शम्भोस्तवाराधनम्। चन्द्रोद्भासितशेखरे स्मर हरे गंगाधरे शंकरे सर्पे भूषितकण्ठकर्णविवरे नेतृत्ववे स्वानरे। दन्ते त्वकृतसुन्दरां वरधरे त्रैलोक्यसारे हरे मोक्षार्तिं कुरु चित्तवृत्त्यमचलं मन्येस्तु किं कर्म वे। वन्दे देव उमापतिं सुरगुरुं वन्दे जगत्कारणं वन्दे पन्नगभूषणं मृगधरं वन्दे पशूनां पतिं वन्दे सूर्यशशाङ्कवह्निनयनां वन्दे मुकुन्दप्रियं वन्दे भक्तजनश्रयं च वरदां वन्दे शिवं शङ्करम्। ॐ कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। भवं भवानी सहितं नमामि।
कवच बना लें, ध्यान करें, शिव शंभू का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधकों, हम भी अपने संस्थान में जब आपकी जन्म पत्रिकाएं बनाते हैं, हमारे संस्थान में वैदिक जन्म पत्रिकाएं बनती हैं, तो उसमें भाग्य के रत्न का ब्यौरा हम भी देते हैं। जो एक रत्न का चैप्टर उसमें हम डालते हैं, उसमें आप जिनके पास भी कुंडलियाँ हों वो उसमें से पढ़ सकते हैं। नहीं तो आप जैसे बहुत छोटा बच्चा है उसको तो आवश्यकता नहीं होती है, और किसी को रत्न कभी पहनना हो तो उसमें जो भी आपके कोई निकटतम एस्ट्रोलॉजर हों, अच्छे हों, मर्मज्ञ हों, उनसे अपना भाग्य रत्न पूछ सकते हैं। या अगर आपके पास कुंडली नहीं है, डेट ऑफ बर्थ नहीं है, तो अपनी हाथ की रेखाओं को दिखाकर भी अपने भाग्य के रत्न को जाना जा सकता है। और इसी के साथ साथ एक बात और, इस महीने काफ़ी ग्रह राशि परिवर्तन कर रहे हैं, तो उनके उपाय ज़रूर कीजिएगा, चाहे एक उपाय कीजिए, छोटा सा कीजिएगा, लेकिन कीजिएगा ज़रूर, उससे भी आपके भाग्य में एक बहुत बड़े परिवर्तन आएगा। हमने सभी इस प्रकार के परिवर्तन के उपाय बताए हैं, आप हमारी और वीडियो भी देखिएगा, उसमें उनको आपको देखने और सुनने को सब कुछ मिल जाएगा। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
मैं मंची कवि हूँ बेसिकली। मुझे बहुत दिनों से इस, इस बात की तलाश थी कि मैं कभी कोई गलती करूँ तो कोई ऐसा व्यक्ति मेरे ऊपर हो जो उसको बचाए, क्योंकि गलतियाँ तो होती हैं। और आज के कार्यक्रम से मैं दावे से कह सकता हूँ कि मेरी वो तलाश आज पूरी हो गई। बस इससे ज़्यादा मैं नहीं कुछ कह सकता।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।